हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। क्लास 5 में खुश आमदीद। इस क्लास में हम पढ़ेंगे how to grow fast on YouTube. हर यूट्यूबर की ख्वाहिश होती है कि मैं बहुत जल्द ग्रो करूं यूट्यूबर और मेरा चैनल वायरल हो जाए। अगर ये नीचे जितनी भी चीज़ें मैंने मेंशन की हुई हैं, अगर आप इनको अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो उम्मीद करता हूँ आपका जो चैनल है जल्द ग्रो करेगा इंशाअल्लाह। सबसे पहले है अंडरस्टैंड नीच। नीच को समझें आप, नीच क्या होती है, माइक्रो नीच क्या होती है। अगर मैं आपको आसान अल्फाज में समझाऊँ तो नीच का मतलब होता है कैटेगरी, कि आप किस कैटेगरी की वीडियोस बना रहे हैं या आपका चैनल किस कैटेगरी का है। अब समझें इस चीज़ को, स्पोर्ट्स, यानी कि आपके चैनल की जो नीच है वो है स्पोर्ट्स। ठीक हो गया। मिसाल के तौर पर मैं आपको मिसाल से समझा रहा हूँ। अगर आपका चैनल है स्पोर्ट्स का तो आपने इस चैनल पर आपने सिर्फ़ और सिर्फ स्पोर्ट्स की वीडियोस डालनी है, कोई और वीडियोस यहाँ पर नहीं डालनी। इसी तरह अगर आप बना रहे हैं शॉर्ट फिल्म, आपका चैनल है, इसकी नीच शॉर्ट फिल्म है, तो आप यहाँ पर आप स्पोर्ट्स क्यों डालते हैं? स्पोर्ट्स ना डालें, या आप इस पर न्यूज़ ना डालें। अक्सर लोगों का ये मसला होता है, मिक्स कर देते हैं कंटेंट को, वीडियोस को, इसी वजह से वो ग्रो नहीं करते हैं। इसी तरह अगर किसी का कुकिंग का चैनल है तो वो भाई कुकिंग बनाए, कुकिंग की वीडियोस बनाए। अब उसको शॉर्ट फिल्म की बनाने की ज़रूरत नहीं है, न्यूज़ की, इस्लामिक क्लिप्स की, ठीक हो गया, किसी की, क्योंकि उसका टॉपिक ही चेंज है मेरे भाई। इसी तरह अगर किसी का टेक चैनल है तो उसको चाहिए वो टेक टेक वीडियोस बनाए। अब उसको स्पोर्ट्स वीडियोस बनाने की ज़रूरत नहीं है, शॉर्ट फिल्में वहाँ पर अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, कुकिंग वीडियोस अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये काम करते हैं, एक टॉपिक पर आपने वीडियोस चैनल बनाया तो वही वीडियोस डालें, कोई और वीडियोस आपने चैनल पर ना डालें, तो इंशाल्लाह आपका चैनल जल्द ग्रो करेगा। अब ये माइक्रो नीच क्या होती है, इसको भी आप समझें। अब ये देखें, स्पोर्ट्स आपकी है नीच, अब इसकी माइक्रो नीच भी आगे हैं। अब स्पोर्ट्स में बहुत सारी चीज़ें हैं, जिस तरह क्रिकेट है, ठीक है, इस तरह बैडमिंटन हो गया, और स्पोर्ट्स में क्या है, हॉकी है, वगैरह वगैरह, ठीक है, फुटबॉल है। अब देखें ये इसकी माइक्रो नीचें हैं, ठीक है, स्पोर्ट्स नीचे है, और जो आगे जो मैंने यहाँ पर मेंशन किए हैं क्रिकेट, बैडमिंटन वगैरह, ये इसकी माइक्रो नीचे हैं। यानी कि स्पोर्ट्स का आपने चैनल बनाया, लेकिन वो भी उसमें से भी आपने किसी एक टॉपिक यानी कि सिर्फ क्रिकेट पर बनाया, तो आपको मैं यकीन से कहता हूँ जब आप किसी माइक्रो नीच पर काम करते हैं तो तब आप बड़ी तेज़ी के साथ ग्रो करते हैं और आपका चैनल ग्रो करता है। जिस तरह आगे अभी अब देखें बैडमिंटन, एक चीज़ और भी आपने समझनी है, आप जो माइक्रो नीच पर आप वीडियो बना रहे हैं तो आप देखें क्या मार्केट में उसकी डिमांड भी है। आप देखें फुटबॉल, आपको पता है फुटबॉल ऐसी यानी कि नीच है जिसको हर बंदा देखता है, क्रिकेट भी ऐसे ही है। अब उर्दू मिसाल के तौर पर हमारी एक नीच है, उर्दू में आप देखें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, पोइट्री हैं, कहानियाँ हैं, मज़मून वगैरह हैं, ठीक है। अब देखें उर्दू हमारे नीचे है और जो मैंने यहाँ पर ब्रैकेट्स में लिखी हैं ये डॉक्यूमेंट्रीज़ वगैरह, पोइट्री, कहानियाँ, मजमून, अब ये क्या है, ये माइक्रो नीचे हैं। यानी कि अगर एक बंदा सिर्फ पोइट्री पर अपना चैनल बनाता है तो ये उसकी उर्दू की माइक्रो नीच हो गई है। अगर कोई सिर्फ कहानियों पर वीडियो बना रहा है उर्दू में, इसी तरह अगर कोई अकवाल ज़री पर उसका चैनल सिर्फ अकवाल ज़री है तो ये माइक्रो नीच है मेरे भाई। इसको समझें, उसके मुताबिक अपना चैनल क्रिएट करें तो आपको मैं यकीन से कहता हूँ आपका चैनल बहुत जल्द ग्रो करेगा। उम्मीद करता हूँ आपको नीच की समझ आ गई होगी। और उसके बाद अंडरस्टैंड मार्केट डिमांड।
भाई मार्केट में डिमांड क्या है, लोग क्या देख रहे हैं। लोग कुछ और वीडियोस देखना चाहते हैं, आप कोई और वीडियोस डाल रहे हैं तो व्यूज़ कैसे आएंगे। लोग चाहते हैं हमें, हमें न्यूज़ दें, लोग चाहते हैं हमें फ़नी वीडियोस दें। आप कोई बोरिंग वीडियोस बना रहे हैं, आप एजुकेशनल कोई ऐसा टॉपिक आपने लिया हुआ है कि लोग चाहते ही नहीं है कि हम वीडियोस देखें। तो अगर आप अर्निंग करना चाहते हैं तो आप ऐसे टॉपिक्स सर्च करें कि जिसके ऊपर आपको व्यूज़ ज़्यादा मिलें। जब व्यूज़ ज़्यादा मिलेंगे, डिमांड ज़्यादा होगी, तो उसी के मुताबिक आपकी अर्निंग भी ज़्यादा होगी। अभी देखें, मैं क्रिकेट को सिलेक्ट करता हूँ, देखता हूँ इसकी मार्केट में डिमांड क्या है। इसको कॉपी कर लेते हैं और सीधा चले जाते हैं यूट्यूब पर। ये यूट्यूब हमने ओपन कर लिया है। चलें जी, हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं क्रिकेट। आपको पता है क्रिकेट के दीवाने बहुत ज़्यादा हैं पूरी दुनिया में। तो क्रिकेट को अगर आप यहाँ पर देखें, चंद घंटों में आपको मिलियन व्यूज़ नज़र आएंगे। भाई मार्केट में डिमांड है इसकी, लोग देखते हैं। बेशक क्रिकेट के ऊपर कोई फ़नी वीडियो भी है वो भी लोग देखते हैं, लोगों का शौक़ है। ठीक हो गया। अब देखें, ये आप channel भी देखें, इसके साथ आप ये भी देख सकते हैं कितने घंटे हुए, कितने दिन हुए और कितने मिलियन व्यूज़ हैं। इसी तरह शॉर्ट्स हैं वो भी आप देख सकते हैं। फुटबॉल, अगर आप फुटबॉल को देखना चाहते हैं, सर्च करें इसकी मार्केट में कितनी डिमांड है, तो आप देखें शॉर्ट्स के ऊपर कितने व्यूज़ हैं। इसी तरह जो लॉन्ग वीडियोज़ हैं उनके ऊपर भी आप इसके व्यूज़ चेक कर सकते हैं। ठीक है जी, तो मार्केट डिमांड को आपने लाजमी समझना है। अगर आपकी मार्केट में किसी टॉपिक की डिमांड और वीडियोस बना रहे हैं तो आपका channel फ्लॉप हो जाएगा। नेक्स्ट है मोस्ट व्यूड वीडियोस। आपने channel पर आ जाना है, अपने channel पर। ये हम अपने channel पर आ गए हैं, किड्स आर किंग्स। यहाँ पर पॉपुलर पर क्लिक करेंगे। अब देखें जो वीडियो हमारी बिल्कुल टॉप पर जा रही है ना, तो इसका मतलब है इस पर हमें व्यूज़ ज़्यादा मिल रहे हैं। हमने क्या करना है, इन टॉप वीडियोज़ को देखना है और कोशिश करनी है यही वीडियोस हमने बार बार बनानी इस टॉपिक से रिलेटेड। इस क्योंकि इसका मतलब है कि लोग इन वीडियोस को बार बार देख रहे हैं और देखना चाहते हैं। इस तरह आपकी channel पर व्यूज़ भी ज़्यादा आएंगे, वॉच टाइम भी ज़्यादा होगा, सब्सक्राइबर भी ज़्यादा होंगे और channel जल्द आपका मोनेटाइज भी होगा इंशाल्लाह और आपकी अर्निंग भी ज़्यादा होगी। ठीक हो गया, ये चीज़ आपने उम्मीद करता हूँ समझ ली होगी, मोस्ट व्यूड वीडियोज़। नेक्स्ट है ऑडियंस रिटेंशन। ऑडियंस रिटेंशन क्या होता है, हम आ जाएंगे अपने यूट्यूब स्टूडियो में, किसी वीडियो को हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर जी आपको शायद के नज़र आ जाए ऑडियंस। हाँ जी, आ, अब हम चलते हैं अपने कंटेंट में। इस पेज में किसी वीडियो का हम एनालिटिक्स ओपन कर लेते हैं। ऑडियंस रिटेंशन क्या होता है अभी मैं आपको समझाता हूँ। यानी कि लोग आपकी जो वीडियोस को हैं कितनी देर तक देख रहे हैं, कितने परसेंट देख रहे हैं। ये जितनी परसेंटेज ज़्यादा होगी, ये इधर आ जाए ना एक मिनट के लिए, वीडियो के एनालिटिक्स में आ गए, इंगेजमेंट।
ये सात घंटे, सात साढ़े पाँच घंटे में वॉच टाइम मिला और एवरेज व्यू ड्यूरेशन इतना है इस वीडियो का, और टोटल वीडियो की लेंथ कितने वो ऊपर देख लें। ये है ऑडियंस रिटेंशन। ऑडियंस रिटेंशन में देखें कि एवरेज व्यू ड्यूरेशन कितना है हमारी वीडियो पर, तेईस सेकेंड, और परसेंटेज कितना है जी, ये देखें आप थर्टी एट। अब सौ फीसद में से थर्टी एट परसेंट लोग देख रहे हैं, इसका मतलब है हमारा ऑडियंस रिटेंशन बहुत कम है। इसको कम अज़ कम सत्तर फ़ीसद, अस्सी, नब्बे फ़ीसद इतना होना चाहिए था। ये जितना ज़्यादा होगा उतने आपकी वीडियो के वायरल होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। अब एक मिनट की वीडियो है, उसको देखें सिर्फ तेईस सेकंड लोग देख रहे हैं, तो आप खुद देखें। अब यहाँ पर अठारह हज़ार इंप्रेशन मिले हैं हमें और चार इशारिया नौ परसेंट बहुत ज़्यादा कम है। इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट बहुत ही कम है। नीचे देखें आप, अठारह हज़ार इंप्रेशन मिले हैं भाई, और क्लिक्स कितने किया है लोगों ने किया है, आठ हज़ार सॉरी आठ सौ पचासी लोगों ने। अब ये कम है, ये जितना ज़्यादा लोगों ने क्लिक किया होगा इंप्रेशन बढ़ेंगे और उस हिसाब से आपका चैनल ग्रो करेगा। ऑडियंस रिटेंशन को आपने समझना है और उसके मुताबिक आपने वीडियो ऐसे बनानी है कि आपकी जो वीडियो पर लोग ज़्यादा देर तक रह सकें। नेक्स्ट है जी सी टी आर, वो मैंने आपको समझाया था, ठीक है जी। इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट, ये आपका जितना ज़्यादा होगा ना उसका फ़ायदा क्या होगा, आपको इम्प्रेशन उतने ज़्यादा मिलेंगे और जितने इंप्रेशन ज़्यादा मिलेंगे उसी के हिसाब से आपकी वीडियो के वायरल होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो कोशिश करें वीडियोस ऐसी बनाएं, ऐसी जानदार वीडियोस हों कि लोग उसको ज़्यादा देर तक यूट्यूब पर देख सकें, क्योंकि वॉच टाइम जब ज़्यादा होगा ज़्यादा देर तक लोग उसको देखेंगे, एवरेज व्यू ड्यूरेशन बढ़ेगा, जब वो बढ़ेगा तो इंप्रेशन ज़्यादा बढ़ेंगे, इंप्रेशन ज़्यादा बढ़ेंगे तो ऑडियंस रिटेंशन के मुताबिक आपका चैनल इंशाल्लाह जल्द ग्रो करेगा। तो बाहर के मेन चीज़ ये है कि आप अपनी वीडियोज़ जानदार बनाएं। कंसिस्टेंसी, यूट्यूब पर कामयाब होने के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ जो है वो है रेगुलर रेगुलरिटी। जितना आप ज़्यादा रेगुलर रहेंगे उतना आपका चैनल जल्द ग्रो करेगा। अगर आप एक एक हफ्ता एक एक महीना छुट्टी कर जाते हैं तो आप खुद सोचें आपका चैनल तो डाउन होगा भाई। अगर आप एक दिन वीडियो डाल रहे हैं तो आप डेली एक वीडियो डालें, अगर आप एक दिन छोड़कर वीडियो डाल रहे हैं तो उसी हिसाब से आप वीडियोज़ अपलोड करते रहें। अगर दरमियान में आपने ज़्यादा वक्फ़ा दे दिया, ज़्यादा गैप दे दिया, तो फिर मुमकिन है कि आपका चैनल डाउन हो जाए या आपका चैनल फ्रीज़ हो जाए। तो इस तरह आपने नहीं करना है। अगर आप अपने यूट्यूब पर काम करना है तो मुस्तकिल मिजाजी से करें, अगर नहीं करना तो छोड़ दें, अगर करना है तो सही अंदाज से करें। समझ आ गई है? अगर नहीं करना है तो ना करें ना, अगर करना है तो फिर उसको टाइम दें, वक्त दें, मेहनत करें। मेहनत नहीं करना चाहते, चैनल भी बना लिया तो चैनल बनाकर क्या करना है, नाम बड़ा करना है, छोड़ें। फिर यूट्यूब पर काम करना है तो आपने कंसिस्टेंसी का ख्याल रखना है। इतनी मेहनत करने के बाद अगर आपने एक हफ़्ता, दो हफ़्ता, महीना गैप दे दिया, फिर काम किया एक दो दिन, फिर हफ्ता गैप, तो फिर आपका चैनल जो है ना वो डी रैंक हो जाएगा। उसके बाद है क्रिएट क्लिकेबल थंबनेल।
इसका मतलब है थंबनेल ऐसा बनाएं, इतना ज़बरदस्त बनाएं कि देखने वाला जो ही उसके सामने इंप्रेशन जाए तो वो क्लिक किए बगैर रह ना सके। समझ आ गई है? तो आपका जो थंबनेल जितना प्यारा होगा, जितना प्रोफेशनल होगा, ज़बरदस्त होगा, उतना आपके क्लिक्स ज़्यादा होंगे। Use YouTube shorts to get more subscribers. अब ये आपको पता होना चाहिए, जो यूट्यूब शॉर्ट्स हैं ये बहुत जल्द वायरल होते हैं। इसका आपको एक ही फ़ायदा है कि आपको सब्सक्राइबर्स ज़्यादा मिलेंगे। इसका जो वॉच टाइम है वो काउंट नहीं होता है। हाँ, अगर आपकी वीडियो जो है ना पाँच दस मिलियन पंद्रह मिलियन में चली जाती है तो आपको ये फ़ायदा होगा कि आपको वॉच टाइम की टेंशन नहीं होगी। Make connection and sharing content on social media. जहाँ यहाँ आ जाएँ भाई, यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं जियो न्यूज़। <laughs> आप भी कहेंगे कि बार बार जियो न्यूज़ को सर्च कर रहा है, तो भाई जस्ट एग्जांपल आपको समझाने के लिए। यहाँ पर आ जाएँ अबाउट सेक्शन में। अब इसने अपने चैनल के कैसे कनेक्शन बनाए हुए हैं, यहाँ पर फेसबुक, ट्विटर, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, ये सारे लिंक्स दिए हुए हैं। अब जहाँ पर भी लोग होंगे वहाँ पर यूट्यूब का लिंक मौजूद होगा, वहाँ से लोग यूट्यूब पर आ जाएंगे। फेसबुक से लोग यूट्यूब पर आ रहे होंगे, टिकटॉक से आ रहे होंगे, कहीं कहीं से आ रहे होंगे, जहाँ पर भी आपने यहाँ पर लिंक्स दिए होंगे। तो ये कनेक्शन आपने भी बनाना है, तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स आपने बनाने हैं और तमाम से इंशाल्लाह लोग आपको ढूंढेंगे, तलाश करेंगे, फाइंड करेंगे और आपके चैनल पर आएंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ इसकी समझ आ गई होगी। और नेक्स्ट इसके बाद क्या है, पेड प्रमोशन, ये भी मैंने आपको बता दिया है। अगर आप पैसों से अपने चैनल को ग्रो करना चाहते हैं तो पेड प्रमोशन के ज़रिए आपका चैनल बहुत जल्द वायरल होगा, ग्रो करेगा। बस ये है कि आपको थोड़ा सा ख़र्चा करना पड़ेगा। अगर आप थोड़ा सा ख़र्चा करते हैं, अब मिसाल के तौर पर अब ये कैसे शो होगी, जिस तरह ये कार्टून मैंने सर्च किया तो देखें ऐड, इस तरह आपकी वीडियो भी एड्स में आ जाएगी। ये भी आपको पता हो इतना ज़्यादा बजट नहीं होता है, कम पैसों में आप वीडियोज़ यहाँ पर जो है ना बूस्ट करवा सकते हैं। स्टूडेंट्स, आज की हमारी ये क्लास भी फाइनल हो गई है।